अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. अल्लाह पाक आपकी तमाम मुश्किलात को दूर फरमाए और आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। आज इस वीडियो में हम बनाएंगे हरे धनिए की chutney, जो कि बहुत सी चीज़ों में इस्तेमाल होती है और आज हम तैयार करेंगे इसको रमज़ान के लिए, जिसको हम फ्रीज़ कर सकते हैं। हरे धनिए की chutney बनाने के लिए हम लेंगे एक गट्ठी फ्रेश हरा धनिया और सबसे पहले हम इसको साफ़ कर लेंगे। इसमें जो घास होती है इस तरह से उसको सेपरेट कर लेंगे और जो भी इसमें येलो हुए पत्ते हैं उसको भी हम अलग से कर लेंगे ताकि हमारी chutney है बिल्कुल फ्रेश बने। तमाम घास के तिनके इसमें से रिमूव करने के बाद हम इस गट्ठी को बहुत मजबूती से पकड़ना है और उसके डंठल वाले एरिया को छुरी की मदद से अलग कर लेना है। उसके बाद धनिए को बारीक बारीक सा काट लेना है और उसके बाद इसको हमने साफ़ पानी से दो तीन बार अच्छे से धो लेना है ताकि इसमें से तमाम मट्टी बाहर निकल जाए। उसके बाद हरे धनिए को हमने बारीक सा चॉप कर लेना है। चॉप करने के बाद इसको साफ़ पानी से हमने इसको चार से पाँच बार धो लेना है ताकि इसमें तमाम डस्ट जो मट्टी है इसमें वो निकल जाए। धोने के बाद इसको थोड़ा सा हम ड्राई कर लेंगे थोड़ी सी देर के लिए और उसके बाद हमने इसको ग्राइंड कर लेना है। उसके लिए हम लेंगे एक जूसर का जग, इसमें डालेंगे हम हरा धनिया और हरा धनिया के साथ मैं यहाँ लूँगी थोड़ी सी हरी मिर्चें। मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्चें ली हैं। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है आप तीन से चार हरी मिर्चें भी ले सकते हैं। उसके अलावा लहसुन की मैंने चार से पाँच कलियाँ ली हैं, वन टेबल स्पून नमक लिया है और वन टेबल स्पून भुना कुटा ज़ीरा। ये तमाम चीज़ें हम इसमें डाल देंगे और इसके बाद मैं इसमें लूँगी हाफ़ कप पानी। हमने बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं लेना, बस इतना लेना है कि इससे धनिया हमारा अच्छे से ग्राइंड हो जाए। इसको जग को हम मशीन पे रख लेंगे और इसको आहिस्ता आहिस्ता हमने चलाना है क्योंकि हमने ज़्यादा पानी नहीं डाला। थोड़ी थोड़ी देर बाद हमने चम्मच से इसको ऊपर नीचे कर लेना है। बस इस तरह से जैसे ही इसका हमारा फ़ाइन पेस्ट तैयार हो जाएगा इसको हमने निकाल लेना है। और अब आप इसको स्टोर कर सकते हैं किसी भी जार में, लेकिन जार आपका बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। और इसको आप सेव कर सकते हैं। अगर आप फ्रिज में रखते हैं तो एक से दो हफ्ते के लिए आप स्टोर कर सकते हैं और फ्रीज़र में तो आप इसे दो से तीन महीने भी अच्छे से स्टोर कर सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। तो रमज़ान भी आपके लिए बहुत फ़ायदा देगा। आप इसको आसानी से उठाइए और यूज़ कीजिए। बस दही लीजिए, उसमें आप इसमें वन टेबल स्पून डाल दीजिए hari chutney और आपका मज़ेदार सा raita तैयार है। और इसको आप इस्तेमाल कीजिए, एंजॉय कीजिए। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कीजिए ताकि आपके पास आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे।